पूरे कपड़े उतरवा दिए गए महिलाओं के शरीर से और पुलिस के सामने, लोगों के सामने नंगा परेड करवाया गया, उनके जिस्मों को नोचा गया, प्राइवेट पार्ट को छुआ गया। इतना क्या बताएँ हम, इतना ज़्यादा घिनौना हरकत किया गया, इतना तो कोई वहशी दरिंदा भी नहीं करेगा। गोल्ड मेडलिस्ट बेटियाँ, है ना, गोल्ड मेडलिस्ट बेटियाँ जंतर मंतर के सड़कों पे, दिल्ली की सड़कों पे घसीटी जा रही थी, बाल पकड़ करके वहाँ का प्रशासन उनको घसीट घसीट के ले जा रहा था। क्या गुनाह किए थे उन लोगों ने? माइनर बच्चियाँ थी, क्या गुनाह था उनका कि बीजेपी का जो सांसद है बृजभूषण सिंह, उनके विरोध में आवाज़ उठा दी। क्यों नहीं इस्तीफा मांगा पीएम मोदी?
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं sitamarhikiaawaj। मैं हूं आपके साथ आर एस कुमार। हमारे साथ फिलहाल महिला विंग के राजद के प्रदेश प्रवक्ता स्वाति कुमारी हैं।
मणिपुर में अमानवीय घटना घटी है। दो महिलाओं के साथ जिस तरह से उनको नग्न अवस्था में परेड करवाया गया मणिपुर की सड़कों पर, वो बेहद ही शर्मनाक है। और सबसे ज़्यादा शर्म की बात तो ये है कि वहाँ की जो सरकार है मणिपुर की, वो बीजेपी की सरकार है वहाँ, और इतनी बड़ी घटना घट गई, दो महिलाओं को नंगा घुमाया गया, परेड करवाया गया भरी भीड़ में सड़कों पे, लेकिन कोई एक्शन नहीं। यहाँ तक कि मीडिया और वहाँ के जो फ़ोन सबके पास रहता है अभी के समय में, कैमरा है, हर कुछ है, लेकिन बावजूद के अभी तक दो महीना बीतने के बाद वो चीज़ें फ्लैश नहीं हुई। के बाद वो चीज़ें मीडिया के सामने आई है, देश के सामने आई है, तब जा कर के लोगों को लगा है कि नहीं वास्तव में ये वहाँ पे घटना घटी है। इंटरनेट बंद कर दिया गया था वहाँ पे। ये सारी चीज़ें देखिए तो मतलब लगता है कि हम किस राज्य में रह रहे हैं, ये तो जंगल राज से बदतर है। ये लग रहा है ना कि जैसे हम लोग अंग्रेज़ों के ज़माने में रह रहे हैं कि जो मन होगा हमारी सरकार को हम वही करेंगे, तानाशाही की सरकार। वहाँ पे जो मणिपुर के जो सीएम हैं एन बीरेन सिंह, वहाँ पे कानून व्यवस्था समझिए तो बुरी तरह से फेल है। एक महिला के साथ, जो महिला को, नारी को भगवान का दर्जा दिया जाता है, लक्ष्मी दुर्गा का अवतार कहा जाता है हमारे भारत में, नारियों की पूजा होती है, और उस नारी के साथ इतना नग्न अवस्था में परेड करवाया गया, ये तो भारत माता की आत्मा भी रो रही होगी आज वो दृश्य देख करके, जिस तरह से वहाँ पे किया गया है। हम लोग कल पटना में थे, पटना में आक्रोश मार्च महिला राजद के द्वारा हम लोगों ने निकाला है। मैं पर्सनली अपनी बात करूँ तो काफ़ी क्षुब्ध हूँ मैं उस घटना को देख करके। मैं लाइव आकर के अपने फेसबुक आईडी से भी लगातार इस पे बयान दे रही हूँ, कुछ वीडियोज बना बना के शेयर कर रही हूँ। और आज मुझ
अच्छा, महिलाओं की सम्मान करने वाली जो सरकार है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे स्लोगन देने वाली सरकार के राज्य में अगर इस तरीके की घटना होती है तो क्या लगता है कि देश किस तरफ जा रहा है, समाज किस तरफ जा रहा है?
ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये कोई मुद्दा नहीं है। ये जो प्रधानमंत्री मोदी का सत्ता हथियाने का एक प्रोपेगेंडा था, ठीक है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उनको नहीं बोलना चाहिए था, उनको बोलना चाहिए था कि बेटी बचाओ, लेकिन किससे? तो भाजपा के नेताओं, मंत्रियों और कार्यकर्ताओं से।
ये बेटी बचाओ, उन्होंने चेतावनी दी थी कि हाँ बेटी बचाओ, मतलब बेटी बचा के दिखाओ। हम लोगों ने नहीं समझा उन चीज़ों को। मुझे लगा, हम देशवासियों को लगा, हम जो माताएं बहनें हैं उनको लगा कि बेटी को बचाना है, बेटी को पढ़ाना है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। उन्होंने चेतावनी दी थी शुरू में जब वो सत्ता में आना चाह रहे थे, जब वो चुनावी मुद्दा लेके आए थे, तो बेटी बचाओ, बचा के दिखाओ, ये कहना था उनका। हम लोगों ने उल्टा सोच लिया कि बेटी बचाना है। देख रहे हैं ना कहाँ बेटियां बच रही हैं, बेटियां जल रही हैं। जो कहते हैं ना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, कोई बेटियां नहीं बच रही हैं, यहाँ पे सिर्फ बेटियां जल रही हैं। इनका नाम बदल करके बेटी जलाओ पार्टी रखना चाहिए।
अच्छा, लगातार भाजपा के जो नेता है वो कह रहे हैं कि मणिपुर जैसे राज्य जिसको पहले जो कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी वो छोड़ दिया करती थी, लेकिन अब जो है वहाँ विकास हो रहा है, वहाँ तमाम चीज़ें डेवलप हो रहा है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
मणिपुर में कहाँ विकास हो रहा है? यही विकास हो रहा है। देख रहे हैं ना, जो चीज़ें सामने आई हैं तो वो चीज़ें देख करके तो क्लियर है कि कहाँ विकास हो रहा है। वहाँ जो मुद्दा है, जो जो हिंसा भड़की है वहाँ पे, वो ज़मीन, अफीम और अतिक्रमण को लेकर के है, ठीक है। और ये हिंसा आज से नहीं है, बहुत सालों से चलते हुए आ रही है। कहाँ सब चीज़ें ठीक है? बीजेपी की सरकार ने बोला कि हम आएंगे तो ठीक कर देंगे, तो है ना वहाँ पे बीजेपी का है सरकार, वहाँ पे बीजेपी की सरकार है मणिपुर में, और केंद्र में भी बीजेपी की सरकार है। डबल इंजन की सरकार में वहाँ पे क्या विकास दिख रहा है? और जो महिला के साथ, यहाँ पे महिलाओं और बच्चों के ऊपर लोग राजनीति करना नहीं चाहता है, लेकिन ये बीजेपी की सरकार महिलाओं के ऊपर राजनीति की है। और वहाँ मणिपुर की घटना आपने वीडियो देखा होगा, किस तरह से पूरे कपड़े उतरवा दिए गए महिलाओं के शरीर से, और पुलिस के सामने, लोगों के सामने नंगा परेड करवाया गया, उनके जिस्मों को नोचा गया, प्राइवेट पार्ट को छुआ गया। इतना क्या बताएं हम, इतना ज़्यादा घिनौना हरकत किया गया, इतना तो कोई वहशी दरिंदा भी नहीं करेगा। जिस तरह से वहाँ के जो प्रशासन भी ये चीज़ें देख रहा था और कोई एक्शन नहीं। क्या वहाँ पे कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं है? ये जो कहते हैं बीजेपी में हम सब ठीक कर देंगे, तो जाइए वहाँ। हम तो कहते हैं पीएम मोदी जी से, ये जो सम्राट चौधरी हैं प्रदेश अध्यक्ष, वो कहते हैं कि हमारी सरकार आएगी तो हम ये कर देंगे। भाई आप ही की सरकार है ना, क्यों मुंह में दही जमा के बैठे हुए हैं? जाइए वहाँ, मणिपुर के बेटियां जो अभी अपने हक के लिए, इंसाफ के लिए आवाज़ उठा रही हैं, उनकी आवाज़ बनिए, लेकिन ये लोग बनेंगे नहीं, क्योंकि इनको एक ही मुद्दा है कि बेटी बचना नहीं चाहिए, जितना हो वो प्रताड़ित होती रहे, बस यही काम है इन लोगों का।
अच्छा, कानून की आप लोग दुहाई दे रहे हैं, कह रहे हैं कि वहाँ पे कानून का राज नहीं है। आप लोग के सरकार पे भी आरोप लगता है कि जंगल राज पार्ट वन था, अब जो है जंगल राज पार्ट टू, उसके बाद अब जो है बीजेपी वाले कह रहे हैं कि गुंडा गुंडा राज कायम है बिहार में, इसको लेकर क्या कहेंगे?
बीजेपी वाले क्या कहेंगे, वो तो कहने के लिए ही सिर्फ आए हैं, करने के लिए नहीं आए हैं। अगर वो कह, करने के लिए आते तो आज कर रहे होते। क्या कहे थे प्रधानमंत्री मोदी जी, याद है आपको? खेलो इंडिया। हाँ, क्या खेल रहा है इंडिया, देख रहे हैं ना, गोल्ड मेडलिस्ट बेटियां, है ना, गोल्ड मेडलिस्ट बेटियां जंतर मंतर के सड़कों पे, दिल्ली की सड़कों पे घसीटी जा रही थी।
बाल पकड़ करके वहाँ का प्रशासन उनको घसीट घसीट के ले जा रहा था। क्या गुनाह किए थे उन लोगों ने? माइनर बच्चियाँ थी, क्या गुनाह था उनका कि बीजेपी का जो सांसद है बृजभूषण सिंह, उनके विरोध में आवाज़ उठा दी। क्यों नहीं इस्तीफा मांगा पीएम मोदी? तो यहाँ पे ये जो बीजेपी के जो सीनियर लीडर है, नाम मैं नहीं बोल बोलना बोलना चाहूँगी वैसे लोगों का, उन्होंने कहा कि हमारी सरकार में अगर कोई भी दागी रहेगा फिर भी हम उनसे इस्तीफा नहीं लेंगे। राजनाथ सिंह जी का बयान था, चलिए बता ही देती हूँ। राजनाथ सिंह जी ने कहा था कि हमारी सरकार में कोई भी दागदार रहे, कोई भी चार्जशीटेड रहे, उनसे इस्तीफा नहीं लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे तेजस्वी जी के खिलाफ अगर चार्जशीट है तो इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। देखिए ना क्या किया ये लोग, काला बिल्ला लगा के घूमा पटना की सड़कों पे, पटना की सड़कों पे गांधी मैदान से लेकर विधानसभा मार्च किया और इतना हंगामा, भाई क्यों इतना क्यों जलन हो रहा है? क्या
तो आप लोग भी तो लाठीचार्ज करके उन लोगों को पिटवा दिए।
लाठी चार्ज नहीं हुई है, आप अगर ध्यान से देखिएगा तो लाठियां नहीं बरसी हैं, ठीक है। ये लोग जो कर रहे हैं ना, जब से बिहार में महागठबंधन की सरकार आई है, ठीक है, तब से बीजेपी वाले बौखला गए हैं। ये जो देखिए बौखलाहट कब होती है, जब हमें लगता है ना कि अब हमें कोई चीज़ नहीं मिली, हमारे हाथ से कुछ छीना जा रहा है, कुछ हम लॉस कर रहे हैं, तो बौखलाहट होती है। और ये बीजेपी की हाथ से जब से सत्ता गई है तब से ये बौखलाए हुए हैं। अब बताइए, तेजस्वी यादव जी के खिलाफ चार्जशीट है तो ये कहते हैं इस्तीफा दो। बीजेपी का कौन सा ऐसा नेता और कौन सा ऐसा मंत्री नहीं है जो चार्जशीटेड नहीं है? अधिकतर लोग उसमें दागी हैं।